Hello friends, welcome to my YouTube channel the pet vision. This is Sahil Malik, your host and your vet. तो गाइज हमेशा की तरह आज मैं इंपॉर्टेंट टॉपिक लेके आया हूँ आपके लिए। ये इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि काफ़ी कॉमनली कॉज है कि डॉग के अंदर वॉमिटिंग हो रही है। जितने भी डॉग ओनर होते हैं उनकी एक प्रॉब्लम रहती रहती है, वो हमेशा ये ये हमें प्रॉब्लम फेस करने को मिलती है कि वॉमिटिंग हमारे डॉग को हो रही है। तो गाइज अब वॉमिटिंग के काफ़ी ज़्यादा रीज़न है, एक्सटर्नली रीज़न भी हो सकते हैं और इंटरनली भी हो सकते हैं। एक्सटर्नल रीज़न के अंदर आप मान लो कुछ भी फॉरेन बॉडी खा गया हो एनिमल, आपका जो डॉग है, बड़े एनिमल्स के अंदर भी सेम ही रीज़न है और छोटे एनिमल्स के अंदर भी सेम रीज़न है। अगर कोई भी फॉरेन एलिमेंट्स खा गया है, लाइक वो गोबर खाने लग जाते हैं, एक्सेसिव अमाउंट में घास खाने लग जाते हैं और कोई भी कंकर पत्थर ये चीज़ें खाने लग जाते हैं, या कुछ भी कोई बैड एलिमेंट्स या जो या जो फॉरेन एलिमेंट्स होते हैं अगर वो इंजेस्ट कर ले डॉग, तब वॉमिटिंग के चांसेस काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाते हैं। और गाइस जो हम इंटरनली रीज़न की बात करते हैं, यानी जो फिजियोलॉजिकल जो रीज़न होते हैं इंटरनल लाइक डाइजेस्टिव सिस्टम से रिलेटेड, तो गाइस इसमें एक होता है कि बाइल डक्ट, इसमें प्रॉब्लम आती है बाइल डक्ट में। देखिए गाइस आपको सबको पता है बॉडी के अंदर लीवर होता है, वैसे ही डॉग के अंदर भी लीवर होता है। वहाँ से एक बाइल डक्ट आती है जो बाइल जूस बनाती है। तो गाइस अब अगर आपका डॉग खाली पेट है, मॉर्निंग के टाइम एक्सेसिव अमाउंट में ये जो आप स्क्रीन पे देख रहे हो, जो फोम टाइप जो आपको ये वॉमिटिंग दिख रही है, ये ये थोड़ी वाइटिश भी हो सकती है और yellowish भी हो सकती है। ये खाली पेट ही डॉग करता है आपका। अगर मान लो ये इसके अंदर अगर ब्लड आ रहा है तो वो कोई दूसरी डिजीज़ हो सकती है, तो आपको ये इमरजेंसी केस है। अगर मान लो इसके अंदर ब्लड आ रहा है तो आपको सडनली अपने डॉग को किसी वेट से कंसल्ट करवाना चाहिए और आपको खुद को इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि काफ़ी ज़्यादा ये सीरियस कॉज हो सकता है आगे चल के, इसलिए हमें तुरंत उसका इलाज करवाना ज़रूरी है। तो गाइज़ अब हम बात करते हैं ये जो फोम है, जो येलो फोम है जो वॉमिटिंग के ऊपर बन रहा है, या जो ये वाइटिश जो आपको दिख रहा है स्क्रीन के ऊपर, तो गाइज़ इसका रीज़न यही है कि जो बाइल डक्ट इरिटेशन होती है उस उससे क्या होता है, खाली पेट के टाइम होती है। खाली पेट के टाइम उस इरिटेशन की वजह से जितना भी उसके अंदर जो लिक्विड होता है या जो बाइल डक्ट होती है जो रिलीज़ करती है जूस को, लिटिल बिट वो बाहर आ जाता है और आप ये सोच लेते हो कि काफ़ी ज़्यादा सीरियस केस है। लेकिन गाइज ये सीरियस केस नहीं है, बट अगर हम अपने प्यार एक संदेह से देखें अपने डॉग को कि वॉमिटिंग का कुछ सीरियस केस हो सकता है, इसलिए हमें इसका इलाज करवाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। देखिए गाइज अब मैं इसकी home remedies या आप देसी भाषा में बोल दो या जो देसी इलाज बोलते हैं, अब मैं आपको वो बता रहा हूँ उसका क्या इलाज करना है गाइज आपको। फर्स्ट ऑफ ऑल, जो अगर आपका डॉग खाली पेट है सुबह, आप उसे कुछ खाने को दें, रोटी दें या जो भी आप फूड वगैरह दे रहे हो वो दें, ठीक है। फूड से क्या होता है, बाइल डक्ट जो इरिटेशन होती है वो स्टॉप हो जाती है और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है कुछ ना कुछ खिलाना, क्योंकि आप भी तो गाइस सुबह का ब्रेकफास्ट करते हो, वैसे ही हमें अपनी हमें भी अपने डॉग को ब्रेकफास्ट करवाना है।
ताकि बाइल डक्ट इरिटेशन ना हो और वो इस टाइप की जो फॉर्म आपको स्क्रीन पे दिख रही है, वॉमिटिंग की फॉर्म जो आई हुई है, वो उसे ना हो और आपका डॉग इससे बच जाए। गाइज ये आपको रोज़ करना है, ऐसा नहीं है कि आपने एक दिन कर लिया और आपका जो जो डॉग है ठीक हो गया। आपको ये प्रोसेस रोज़ करनी है बिकॉज पपीज़ की एज में बहुत ज़्यादा होता है और अडल्ट में भी होता ही है लिटिल बिट, ठीक है, वॉमिटिंग का केस आते ही आते हैं। तो गाइज जो इस टाइप की वॉमिटिंग है इसका देसी इलाज तो ये है। अब अगर हम किसी मेडिसिन की बात करें कि आप बोलो कि डॉक्टर साहब हमें किसी मेडिसिन के बारे में आप बताओ, तो गाइस एक ओरल सस्पेंशन है ओडिटेरोन के नाम से, जो आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा, लिक्विड सस्पेंशन है। इसके अंदर वो जो ड्रॉपर होता है वो जो या आप सिरिंज की हेल्प से भी अपने डॉग को दे सकते हैं। अगर गाइस आपका डॉग पपी है, मान लो बिल्कुल छोटा सा है, एक महीने का या डेढ़ महीने का, उसे ऐसी चीज़ें हो रही हैं, जब आपने मान लो स्टार्टर स्टार्टर फूड दे दिया हो, फिर उस स्टार्टर फूड के बाद ये प्रॉब्लम फेस करनी पड़ रही है आपके डॉग को, देन गाइज आपको उस आपको उसमें क्या करना है, 0.2 से 0.3 ml प्रोवाइड करनी है इसको, ठीक है। अगर बाई चांस आपके पास ये ड्रॉपर नहीं आ रहा तो सिरिंज की हेल्प से आप ज़रूर ये पिलाएं। गाइज ऐसा नहीं है कि आपको ये अभी पिला के छोड़ देनी है, आपको रोज़ ये डेली रिपीट करनी है। दिन में तीन बार आप इसे दे सकते हैं और खाने के अंदर मिला के, या आप खाने के अंदर मिला के भी नहीं दे सकते, आप अब सडन आप अपने जो ड्रॉपर या सिरिंज है उसके माउथ में डाल के आप वहाँ पे डिपॉजिट कर सकते हैं। तो गाइज़ ये एक वीडियो मैंने एक बेसिक कंटेंट उठा के ये आपको बताया है इसके इसकी रेमेडीज़ के बारे में कि हमें home remedies क्या करनी है और अगर ज़्यादा सीरियस हो जाता है तो हमें उसे कौन सा सस्पेंशन देना है या कौन सी मेडिसिन देनी है। गाइज़ आशा करता हूँ आपको वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी। अच्छी नहीं लगी हो तो कुछ ना कुछ तो आपको नॉलेज गेन हुई होगी। अगर आपके डॉग के साथ भी ये प्रॉब्लम हो रही है तो आप ज़रूर ये अप्लाई करें। बाकी गाइज़ अगर ज़्यादा सीरियस केस है, मान लो आजकल पार्वो के केस काफ़ी ज़्यादा चल रहे हैं, तो इसका इसके इलाज के लिए आप सडनली अपने डॉक्टर के पास जाएं और इमीडिएटली आप उस चीज़ का कंसल्ट करें और उस चीज़ का सॉल्यूशन करें, बिकॉज पार्वो वायरस काफ़ी ज़्यादा ख़तरनाक होता है, जिसका मैं लिंक भी आपको वीडियो में दे दूंगा नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप उसे क्लिक करना, क्लिक करके आप देखना, समझना कि पार्वो वायरस क्या है और उसका क्या आपके डॉग के ऊपर क्या क्या इफेक्ट पड़ता है। तो गाइज़ ये एक छोटी सी मैंने क्लिप बनाई थी, होप सो अच्छी तो लगी होगी वीडियो आपको। तो thank you so much guys for watching my video and please do like, subscribe and comment. Video को शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना तो मस्ट है, प्लीज़ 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 रिक्वेस्ट है, आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। Thank you so much and bye bye.